दोस्तों TRS Hindi का Highlights Channel TRS Clips Hindi में आपका स्वागत है, सीखिए, enjoy कीजिए बहुत unrelated सवाल अभी पूछू हुँ रहा सौरी सर पता नहीं अजीब सवाल कहा से आजाते पर पंजाबी इतने हट्टे-कट्टे क्यों होते है देखें, पंजाबी में क्या होता है कि एक जीन होती है, जो लेक्टोज टॉलेंस के लिए रिस्पॉंसिवल होती है मतलब आप दूध ज्यादा पी सकते हूं? आप इंडिया में, क्या अफरिका में क्या है कि दूध अफरिकान्स, दूध को जो होता है ना oh sugar, lactose उसको डाइजस्ट निगा सकते हैं आफ्रिकन्स और इंडिया में जो नॉर्थ इनियंस हैं उसमें दूद को डाइजेस्ट करने की जो कैपसिटी थोड़ा सा ज्यादा होती है वाँ ठीक है तो एक रीजन वो है ज्यादा मिल्क पीएंगे के चुम कर लेंगे दूसा रीजन है सेलेक्शन जैसे कि कोई एक पॉप निमारी आई गिप्थरिया प्लेग हैजा उस एक लाख लोग में से नभी लाख लोग नभी हजार नहीं रहे अब जो दस बचेंगे वह काफी स्ट्रांग होगे ना क्योंकि 90 जो वीक वाले हैं वह खतम होगे 10,000 जो स्ट्रांग हो बच रहे तो वैसे ही पंजाबियों में सयाकते में वी काफी सेलेक्शन होग है कही लेवल तक का सिलेक्शन होगए ऑफ फिल की बढ़ी जो सर्वाइवल थे वी बढ़े हूंते इसे लिए उनका सइज ज्वासा ज्यादा होता है पाला से अलेक्टो're होते है झाल्स और दूसरा होता है किमक copul selection हूए उसकी विज़ या जो जो नॉर्वेय हैं इसके वहां के लोग भी काफी लंबे चुड़े होते हैं क्योंकि इतना वहां पर वार्फेर हुए हैं इसलिए तीन अजास सालों में जो कमजोर थे जो सर्वाइब नेकर पाए वह बारे गए जो स्ट्रॉंग थे जो लड़ने में कामयाब है उनकी जो जेनेटिक जो लीनेज है वह पास होते गए उसके करना से सेलेक्शन हुआ फिर डाइट का भी रोल होता है अगर जहां पर खेती बाड़ी नहीं है वह डिपेंडेंसी है मीट के उपर तो लोग डिफेरेंटली स्ट्रॉंग होंगे क्योंकि जो हमने जो खाना जो एड़ बेस्ट पोड़क्ट्स खाया है और मीट खाया है सुड़नली हमने अपने डाइट को चेंज कर दिया तो उसकी वज़े से काफी डाइवस्टी भी काफी बीमारिया है दूसरा है कि फाउंडर एफेक्ट कुछ से पार्सी है पार्सी दोस हो आया अभी पार्सी पचास हजार के आसपास है दो जार दो में एक लाग के आसपास थे तो उनमें क्या हुआ कि जो होती होती है काफी कम हो गई क्योंकि वह अधर दन पार्सी स्कमिनटी शादिया नहीं करते हैं मतलब अपने कजिन से शादि कर लंगा तो वह एक ऐसी फिनामेना है कि उसको बोलते हैं वो डिफेंट डिफेंट तरह की बीमारियों को कारण बनते हैं एक तरह से अब यह कहरो कि अगर आपको तगड़े बच्चे चाहिए तो जाके जापान में डिवी डून दो जापान यस इस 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 मेक्सिको चले जाए यह मेक्सिको यह साउथ अमेरिका भारत से अलग किसी जगह जाओ वहां भी डून दो यह महां पती डून दो यह पुहां चले तिबत यह मांचल में जो वहां पे जो पॉपलेशन है अच्छी वार्चाहिए तो भारतियों आरी बिलकुल बट यह काफी इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा रिस्क एंड एकनोमिकल बर्डन है आने वाले टाइम में मतलब चारीश-पचाहर साल बाद जो है जो जो जनेटिक बेस्ट डिसॉर्डर सोंगे इंडिया में वह उनकंट्रोल होंगे है और यह बखुत बड़ा एकनोमिक चलेंज आने वाला है बहुत एक्स्ट्रीमली एकनोमिक चलेंज क्योंकि हम तो डेटा भारती और लोगों से शादी करते है नहीं अपने अपने कलोज मैं जैसे आप एट जनरेशन पहले अगर वह आपके स्प्लिंस रहा होंगे इशी आठ जनरेयशन के बाद आपने उनिक लीनेजस से शादी कर ली मतलब मेरी बैहन के पोते के पोते के पोते के मेरी पोती के पोती के से शाधी करेंगे, तो फिर ôग हेटोगनेटी सा एटोगनोव होगी, तो ड्इन का ज्यादा एक्यूमलेशन होंगा, मतलब हमें ब्राजिलियन और ने ब्राजिलियन नहीं बट आप रैंडम करो साधी आपको कोई भी लड़की मिल जाए गुजराती हो पंजाबी हो तो आप उससे करो अपने जो कास्ट होता है उसमें अपने गोत्र में या उसमें शादिया ने करने चाहिए थोड़ी मुश्कि आपको समझाएंगे प्ली समझाएंगे मुझे बचाईए जो मैं भी कहने वालों इससे कहा था कि अगर आप किसी को डेट कर रहो और उनकी जो नाचरल स्मेल है उनके बॉड़ी ओडर उनके बॉड़ी ओडर की वज़ए से जो एफेक्ट आपके मन पर आता है अगर किसी के शायद यह मतलब हो सकता है कि यहां तो उन्होंने बहुत टाइम से नहाया नहीं है अगर उसे उस फैक्टर को हटा दे मालो हाईजीनिक है फिर भी आपको उनका बॉड़ी ओडर कुछ खास नहीं लग रहा उसका मतलब यह हो सकता है कि वो जिनेटिकली आपसे सिमिलर है और अगर आपको कोई ऐसा मिला जहां उनके नाचरल बॉड़ी ओडर की बचासे आपको लगी यहां मुझे कमफर्ट फील हो रहा है इनका नाचरल ओडर मुझे अच्छा लग रहा है और किसी का नाचरल ओडर यहां तो आप उनके साथ जिनेटिकली कमपाटबल हो मतलब आपक कई सारे पॉलिकेशन है हमारे अंदर एक जीन होता है इसको बलते है एचले है एचले है तो एचले का जो होता है जीन वो प्रोड़ी में डाइवर्सटी तो अगर आर्म पिट से आपकी समयल अपने काउंटर पार्ट की समयल अच्छी लग रही है इत मिन्स कि जनेटिकली आप डिफरेंटी तो आप डीवर्स्टी और आप लोग एक दूसरे के जनेटिकली कंपटिबेल ही बच्चे तग्ले ने की है बच्चे ज यहादा हांगे बच्चे बह hopeless बच्चा बच्चा बम्राश में बहुत सारे लोगों के सम्बस लिएगा है देखागा है जु ऐघए नाही गुज़राथी नाही महराश्टरिन है уж तो मंदो किसी दूसरी स्टेट के लोग मिले। उन्हें म систal अच्छी लगती है है थो अच्छा है MP3 हां फ़से पन्जाबी कारे साधर Kenny तो इन्हें में आपको Stay connected तो मैं रिक्मेंड नहीं करूंगा तो मुझे नॉन पंजाबी नॉन गुजराती नॉन महाराश्यन लड़की ढूंड़ने हैं कुछ करते हैं गुजरात में मिल जाएंगे बहुत लोग आपकी काफी जनेटिकली डिस्टेंट होंगे गुजरात में भी पंजाब में भी कैसे लोग होंगे जो आपके जनेटिकली कम से कम सो जनेरेशन डिस्टेंट होंगे पहले मेरे पूरज और उनके पूरवे भाइबे तो एक जोग करता हूं जा मैं किसी को अपने खुद के जनेटिक पूल के बार में बता रहा होता हूं मैं एक जोग करता हूँ कि यार देखो मेरे मम्मी और डाड़ी ने वेस्टरन इंडिया की पूरी मैप कवर कर गी राजिस्तान छोड़के तो मुझे अभी साउथ इंडियन चाही है या बंगॉली चाही है ताकि मां पूरी इंडिया की मैप कम्प्लीट करता हूँ पर मैं जिनेटिक लिए पॉजिटिव चीज कह रहा हूँ और आप बहुत अच्छी चीज बोल रहे हैं उसको आप जिस्टिफाइ करिए उसको आप अर्गुमेंट दीजे लोगों को कि मैं सही सोच रहा हूँ मुझे मेर बच्चों को क्रिकटर बनाना है का क्रिकटर बनने के लिए तच में छिए आपको विराट कोली युर्णी क लेकरे हैं यह मेरे पस सेंपल मैं स्रिक्व traditions करता हूं और देख तां क्रिकटर जिन कौन कौन कि उते हैं वाँ ऑक बहुत मझा रहा हैं आपने एक्सपेक किया था कि मैं मेरी खुद की आरेंज मायरशी बात करूंगा आपसे नहीं जहां तक मैं जानता हूँ कुछ-कुछ सोना था इंटरनेट पे बट ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना बागी के वीडियो भी देखिये बहुत तगड़े वीडियो होते हैं TRS Clips हिंदी पर आपको बस चैनल को explore करना है ये वाली playlist देख लेजिए आपके लिए बनाएंगे दोस्त